Sharma, your English teacher. दोस्तों, your heartily welcome in Vivekananda online classes. आप सबका विवेकानंद के ऑनलाइन क्लासेज में हार्दिक अभिनंदन है। फ्रेंड्स, जैसे कि आप वहाँ अपन आपकी टेक्स्ट बुक पनोरमा का जो फर्स्ट चैप्टर है, द टाइगर बा द टाइगर किंग, बाघ राजा। बाघ राजा का नाम क्यों पड़ा, इसमें ये समझने वाली बात है कि उसने उस उसका जब बर्थ हुआ, जन्म हुआ, तो उस समय एक ज्योतिषी ने भविष्यवाणी की कि तेरी मृत्यु का कारण बाघ बनेगा, और तो इसलिए उसने अपने राज्य के तमाम बाघों को ख़त्म कर दिया, निन्यानवे बाघों का शिकार कर लिया। दोस्तों, कोई लाइफ में एक या दो बाघ नहीं शिकार कर सकता, और उसने निन्यानवे बाघों को ख़त्म किया, तो इसलिए उसका नाम बाघ राजा बना। जहाँ से अपन ने फर्स्ट और सेकंड सीन के बाद लेफ्ट किया था, वहीं से now I am starting your book. Please open your book and try to understand with me. From the date onwards it was celebration time for all the tiger inhabitants habiting Pratibandapuram. उस दिन से प्रतिबंधपुरम में रहने वाले बाघों का उत्सव काल प्रारंभ हो गया। क्यों हो गया, देखो इसको अपन अगले लाइनों से जानेंगे। The star the state ban tiger hunting by anyone except the Maharaja. A proclamation was issued to the effect that anyone dare to feeling so much as a stone at a tiger, all his wealth and property would be confiscated. Confiscated. क्योंकि राज बाघों के लिए उत्सव काल इसलिए प्रारंभ हो गया कि महाराजा ने घोषणा की थी कि अगर आज के बाद मेरे अलावा किसी ने भी बाघ पर एक पत्थर भी मारा तो उसकी दौलत और जायदाद जब्त कर ली जाएगी स्टेट के द्वारा। एक वर्ड मीनिंग आया है कॉन्फिस्केटेड, इसका मतलब होता है संपत्ति पर कब्जा कर लिया जाएगा राज्य की सरकार, राज्य के द्वारा। The Maharaja vowed he would be attend to all other matters only after killing the hundred tigers. और महाराजा ने प्रतिज्ञा की कि वो जब तक और अन्य कोई कार्य नहीं करेंगे जब तक वो पहले सौ बाघ नहीं मार लेंगे। पहले सौ बाघों को मारने मार के अपना और कार्य निपटाएंगे वो। Initially the king the seemed well act to realise his ambition. <clears throat> प्रारंभिक रूप से राजा अपनी महत्वाकांक्षा को अच्छी तरह से महसूस करता हुआ प्रतीत हो रहा था। Not that he faced any dangers. ऐसा भी नहीं है कि उसने कोई खतरों का सामना नहीं किया हो। There were times there were times when the bullet missed the mark, the tiger leapt upon him and he fought the beast with his the bare hands. कई बार ऐसा हुआ कि उसके द्वारा चलाई हुई गोली का निशाना चूक गया और बाघ उसके ऊपर उछल के आया और नंगे हाथों से उसे बाघ से फाइटिंग करनी पड़ी दोस्तों। पर प्रत्येक बार each time it was the Maharaja who won, हर बार वो महाराजा ही जीत जाता था क्योंकि शक्तिशाली था, पराक्रमी था, At another time he was danger of losing his throne. A high ranking British officer visited Pratibandapuram. एक ऐसी अलग सी घटना घटित होती है कि बाघों से तो वो सामना करता करता कई बार खतरों से बचा, लेकिन एक बहुत खतरनाक खतरा उसके राज्य के सामने उपस्थित हुआ कि एक बहुत ही उच्च पदस्थ ब्रिटिश अधिकारी प्रतिबंधपुरम में आया, उसे भी शिकार करने का शौक था। राजा ने मना कर रखा था। He was very fond of hunting tigers, वो भी बाघों को मारने का, शिकार करने का शौकीन था। फाउंड ऑफ यानी it means शौकीन। And fond of being photographed with the tigers he had shot. और उसका ये रहता था कि जिस टाइगर का वो शिकार करता था उसके पास फ़ोटो खिंचाता था वो खड़ा होकर उसके मृत शरीर के पास। As usual he wish to hunt tiger in Pratibandapuram. उसने हमेशा की तरह प्रतिबंधपुरम में शिकार करने की कामना की। But the Maharaja was firm in his resolve, लेकिन महाराजा अपने दृढ़ निश्चय में अडिग थे। ही रेफ्यूज परमिशन, उन्होंने परमिशन नहीं दी। ऑर्गेनाइज एनी अदर हंट, महाराजा ने कहा तुम किसी और जानवर का शिकार कर लो। You may go out on boar hunt, तुम किसी जंगली सुअर का शिकार कर लो। You may conduct a mouse hunt, तुम चाहो तो एक चूहे का शिकार कर लो। कवि ने यहाँ पे, ओ सॉरी, ऑथर ने यहाँ पे हास्यास्पद हास्यास्पद शैली का यूज़ किया है दोस्तों। मच्छर का शिकार कौन करता है, एक कहा जा रहा है भाई छोटे से लेके बड़े जानवर का किसी का भी शिकार कर सकते हो। We are ready for the mosquito hunt, हम मच्छर के शिकार के लिए तैयार हैं। But tiger hunt this is not impossible, ये असंभव है। The British officer secretary sent word to the Maharaja through the Diwan that the Durai himself did not have to kill the tiger, the Maharaja could do the actual killing. तभी जो अंग्रेज अधिकारी है उसके सचिव ने दीवान के माध्यम से महाराजा को एक मैसेज छुड़ाया कि ठीक ठीक है तुम्हारे महाराजा मना कर रहे हैं तो एक व्यवस्था कर लो कि महाराजा ही शेर का शिकार करेंगे, हमारे जो अधिकारी है उनको तो उसके पास फ़ोटो खिंचाने से मतलब है, फ़ोटो खिंचवाने की परमिशन दी जाए। What was important to Durai was a photograph for himself holding the gun and standing over the tiger carcass. खाली उच्च अधिकारी की तो एक इच्छा थी कि भाई बंदूक पकड़े, जिस शिकार का शिकार गया किया गया है जिसका उसके पास खड़े होके वो फोटो खिंचवा ले। But the Maharaja but the Maharaja would not agree even to his proposal, लेकिन महाराजा इस प्रस्ताव से सहमत नहीं हो। If he related now what would be he he do if other British officer turned up for tiger hunts. वो महाराजा का ये सोचना था कि हो सकता है कि मैं अगर इनको ये स्वीकृति दे दूँ कि भाई ठीक है तुम फ़ोटो खिंचवा लो, तो कोई दूसरा अंग्रेज अधिकारी आके कोई और इच्छा प्रकट करे। Because he prevented a British officer from fulfilling his desire. और इसके लिए क्योंकि उसने एक ब्रिटिश अधिकारी को इसकी इच्छा पूर्ण करने से रोका था। The Maharaja stood in danger of losing his kingdom itself. दोस्तों, उस ज़माने में अंग्रेज़ों का शासन हुआ करता था, तो इस तरीके से महाराजा ने अपने राज्य को खोने का खतरा भी मोल ले लिया। किसी उच्च पदस्थ पद पे रहते हुए अंग्रेज अधिकारी को उन्होंने वहाँ शिकार करने के लिए प्रतिबंध लगाया था। The Maharaja and the Diwan held deliberation over this issue. महाराजा और उसके दीवान ने कई मंत्रणाएँ की, भाई क्या अपन करें कि उच्च अधिकारी को खुश कर सके, अंग्रेज अधिकारी को। As a result a telegram was the dispatched forthwith for a famous British company of jewellers in Calcutta. उसका परिणाम ये हुआ कि जो कलकत्ता के एक प्रसिद्ध ब्रिटिश जवाहरात कंपनी के पास एक तार भेजा गया, टेलीग्राम यानी तार। Send samples of expensive diamond rings of different designs, some fifty rings arrived. Arrived the Maharaja sent the whole uh, lot of the British officer good lady. लगभग पचास अलग अलग रतन जड़ित मूल्यवान अंगूठियों के सैंपल मंगाए गए और वो सब उच्च पदस्थ अधिकारी की बीबी को भेजे गए। आप जानते हो कि थोड़े आ, लालची के हिसाब से महिलाओं का जल्दी मन रहता है, लालचपन उनमें जल्दी आता है। The king and the minister expected the Durais Duraisamy to choose one or two rings and send the rest back. महाराजा और उसकी दीवान की ये सोचती है कि दुराईसनी एक दो अंगूठियाँ रख लेगी, इन पचास में से जो अच्छी लगेगी और बाकी बेच देगी शेष। Within no time at all the Duraisamy sent her reply, thank you very much for your gifts. लेकिन दुराईसनी ने कोई भी समय नहीं गुजारा, एक पत्र लिख दिया कि आपके इतने सारे उपहारों के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। In two days a bill for three lakh rupees came from the British jewellers. British जौहरियों की यहाँ दुकान से तीन लाख का बिल महाराजा के यहाँ आ गया था। Maharaja was happy to that though he had lost three lakh rupees he had managed to retain his kingdom. Return से मतलब होता है अधिकार में बनाए रखना। तो महाराजा इस बात से खुश थे कि कोई दिक्कत नहीं, मैंने तीन लाख रुपए गंवाए लेकिन अपने राज्य को अपने अधिकार में बनाए रखा। नेक्स्ट पार्ट है इसका दोस्तों चौथा। The Maharaja tigers hunts continue to be highly successful. Within ten years he was able to kill seventy tigers. महाराजा का बाघों को मारने का जो अभियान था वो बहुत ही अच्छे से चलता रहा। दस साल में सत्तर बाघों को, यानी लगभग एवरेज निकल के आ रहा है सात बाघ हर साल मारते रहे। इतना इजी नहीं है बाघ आसानी से मिल जाए फिर उसको मारना। And then an unforeseen hurdle brought his a mission to a standstill. Still. तभी अचानक अप्रत्याशित रूप से एक समस्या महाराजा के सामने आके खड़ी हो गई। वो क्या थी देखो दोस्तों, the tiger population became extinct in the forest of Pratibandapuram. बाघों की जो संख्या थी वो प्रतिबंधपुरम के जंगलों से लुप्त हो गई। Who knows whether the tigers practice birth control or committed harakiri कौन जानता है कि ऐसा तो नहीं है बाघों ने परिवार नियोजन अपना लिया हो, जनसंख्या कम कर ली हो, ये एक हास्यास्पद शैली है यहाँ लेखक की, या फिर आत्महत्या कर ली हो, और simply run away from the state because they decided to be shot by British hands alone, और यह राज्य से भग गए हों, खाली वो किसी अंग्रेज अधिकारी के हाथों से ही मरना पसंद करते हों, ऐसा तो नहीं हुआ है। तो one day the Maharaja sent for the Diwan, एक दिन महाराजा ने अपने दीवान को बुलाया और कहा, दीवान साहब, aren't you aware of that fact that the thirty tigers still remain to be the shoot down by this gun of mine. महाराजा ने अपनी बंदूक को हवा में लहराते हुए कहा कि दीवान, तुझे मालूम है कि अभी मेरी इस बंदूक से तीस बाघों को और मरना बाकी है। He asked brandishing his gun, अपनी उसको हवा में लहराते हुए दीवान को ब्रेंडिसिंग यानी हवा में लहराते हुए महाराजा कहते हैं, shuddering the sight of the gun, लहरती हुई बंदूक को देखते देखकर the Diwan cried out, your majesty, दीवान चिल्लाता है, हे महाराजा धीराज, I am not a tiger, मैं एक बाघ नहीं हूँ। Which idiot would call you tiger, कौन मूर्ख तुझे बाघ कह रहा है। No and I am not a gun, और नहीं मैं एक बंदूक हूँ। You are neither tiger nor gun, तुम बाघ नहीं हो, मैं बंदूक नहीं हूँ। दीवान साहिब, I summoned you here for a different purpose, मैं तुम्हें एक अलग उद्देश्य के लिए यहाँ बुलाया हूँ। I decided to get marry married, मैं शादी करना चाहता हूँ। The Diwan began to bubble even more, इस बात को सुनकर अब दीवान अलग हिसाब से बड़बड़ाने लगा और कहने लगा, बबल यानी बड़बड़ाना, your majesty I have two wives already, if I marry you, कि मेरे पहले से दो बीवियाँ और फिर भी तुम मुझसे शादी करना चाहते हो। Don't talk nonsense, मूर्खों किसी बातें मत करो। महाराजा कह रहा है, why should I marry you, मैं तुमसे शादी क्यों करूँगा। What I want is a tiger, your majesty please, मुझे तो एक बाघ चाहिए। Please think it over, your ancestor were married to be sword. तो दीवान कहता है कि तुम्हारे पूर्वजों ने, एंसेस्टर पूर्वजों ने शादी की थी तलवार से, स्वॉर्ड यानी। If you like marry the gun, तुम चाहो तो बंदूक से कर सकते हो। The tiger king is more than enough for this state, एक बाघ राजा इस राज्य के लिए खूब है। It doesn't need a tiger queen as well, अब इस राज्य के लिए कोई बाघ रानी नहीं चाहिए। The Maharaja gave a loud crack of laughter, महाराजा दीवान की बात सुन के जोर से हंसता है। दोस्तों, I am not thinking of marry either a tiger or a gun, तो महाराजा कहता है मैं कोई बाघ से या बंदूक से शादी नहीं करना चाहता, but a girl from the ranks of human being, मनुष्य श्रेणी की एक लड़की से करना चाहता हूँ। First you may draw up statistics, statistics यानी आंकड़े, of the tiger population in the different native states. तुम अलग अलग पड़ोसी राज्यों से आंकड़े मंगाओ कि किस राज्य में बाघ सबसे ज़्यादा है और वहाँ कोई अपने योग्य अगर कोई अच्छी लड़की है तो उससे शादी करें ताकि वो ससुराल भी अपना ही हो जाए और वहाँ के बाघ भी अपना हो जाए और वहाँ जब जाएँ, जब बाघों का शिकार करते रहें तो बचे हुए तीस बाघ अपन इस तरीके से कंप्लीट करें, क्योंकि महाराजा के यहाँ सत्तर बाघों के बाद कोई बाघ नज़र नहीं आ रहा था। Next you may investigated if there is a girl I can marry in royal family of state with a large tiger population. महाराजा का कहना था कि इसके बाद तुम खोजो कि किसी राज परिवार की शाही लड़की हो जिस जिससे मैं शादी करूँ उस राज्य में बहुत सारे बाघ भी हो। The Diwan followed his order. दीवान ने महाराजा के आदेश की पालना की। Found the right girl from state which the possessed a large number of tiger. उसे एक ऐसे राज्य की सही लड़की मिल गई जिस राज्य में बाघों की विशाल जनसंख्या थी। Maharaja Jang Jang Bahadur killed sorry large number of tiger. Maharaja Jang Jang Bahadur killed five or six each time he visited his father in law. शादी होने के बाद जब भी महाराजा जंग जंग बहादुर अपने ससुर के यहाँ जाते, पाँच छः बाघ आराम से मार आते दोस्तों। In this manner ninety nine tiger skins adorned the walls of the reception hall in the Pratibandapuram palace. बड़े लोगों का तरीका भी बड़ा होता है। बाघों को गिनने के लिए पता है महाराजा ने क्या किया कि निन्यानवे बाघों की खाल अपने रिसेप्शन हॉल में लटकवा दी। निन्यानवे शिकार उसके कंप्लीट हो गए। अब दोस्तों आप पर नेक्स्ट ऑडियो पे देखेंगे कि सोए बाघ में उसको कितनी दिक्कत आती है, क्या होता है क्या नहीं होता है, क्या वाकई सोए बाघ उसकी मृत्यु का कारण बनता है। यहाँ हम अपना ये ऑडियो लेक्चर फिनिश करता हूँ। Okay, best of luck.